जय सिया राम दोस्तों, मैं Rama vlogs Ayodhya से स्वागत करता हूं आपका श्री राम मंदिर निर्माण की एक और लेटेस्ट वीडियो में, और साथ में प्रभु श्री राम से आपके जीवन की मंगल कामना करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको श्री राम मंदिर निर्माण कार्यों की बहुत ही बेहतरीन जानकारी के साथ साथ राम मंदिर के आज की वीडियो दिखाने वाला हूं। सो दोस्तों, भले ही आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब न करें, लेकिन कमेंट बॉक्स में जय सियाराम की हाजिरी जरूर लगाएं और इस वीडियो को पूरे श्रद्धा भाव से आखिरी तक देखें। चलिए वीडियो में बिना टाइम गवाए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, राम मंदिर में पुजारी बनने के लिए कुल तीन हजार लोगों ने ऑनलाइन आवेदन किया था। इसमें से सवा दो सौ लोगों को मेरिट लिस्ट के आधार पर साक्षात्कार के लिए बुलाया गया था। साक्षात्कार में चुने गए लोगों को छह महीने का प्रशिक्षण दिया जाएगा। इसके बाद उन्हें आवश्यकतानुसार नियुक्त किया जाएगा तथा श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र की ओर से संचालित प्रशिक्षण योजना में सम्मिलित होने के लिए ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि इकतीस अक्टूबर थी तथा शनिवार से दो दिवसीय साक्षात्कार की प्रक्रिया शुरू की गई है एवं तीर्थ क्षेत्र के रामकोट स्थित आवासीय कार्यालय में आयोजित इस साक्षात्कार के लिए प्रथम चरण में चयनित सवा दो सौ अभ्यर्थियों को साक्षात्कार के लिए उनके मोबाइल पर एक दिन पहले ही संदेश भेजा गया था और नियत समय पर पाँच दर्जन से अधिक अभ्यर्थी साक्षात्कार स्थल पर पहुंचे। इस साक्षात्कार का समय शनिवार को दोपहर एक बजे नियत किया गया था। यहां पहुंचे अभ्यर्थियों को सबसे पहले एक फॉर्म भरने के लिए दिया गया। इसमें फोटो भी लगाने का निर्देश था। अभ्यर्थियों द्वारा फॉर्म भरकर जमा करने के उपरांत उनकी सूची तैयार की गई और फिर साक्षात्कार शुरू हुआ। यह साक्षात्कार रविवार को भी चलेगा। दोस्तों, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के कोषाध्यक्ष महंत गोविंद देव गिरी इस साक्षात्कार के लिए एक दिन पूर्व यहां पहुंचकर आवेदकों की मेरिट सूची तैयार कराकर साक्षात्कार के लिए संबंधित अभ्यर्थियों के मोबाइल पर संदेश भिजवाया। उन्होंने बताया कि इस योजना में तीन हजार आवेदकों ने आवेदन किया था एवं पहले चरण में सवा दो सौ अभ्यर्थियों को साक्षात्कार के लिए आमंत्रित किया गया है।
तथा छह महीने के आवासीय प्रशिक्षण में प्रत्येक को दो हजार रुपये का मासिक मानदेय भी प्रदान किया जाएगा। वहीं उनकी नियुक्ति आवश्यकतानुसार होगी, लेकिन सभी प्रशिक्षुओं को प्रमाण पत्र प्रदान किया जाएगा। अभ्यर्थियों का साक्षात्कार लेने वालों में वृंदावन के प्रसिद्ध कथावाचक डॉक्टर जयकांत मिश्रा, हनुमत निवास के महंत आचार्य मिथिलेश नंदिनी शरण व रामकुंज कथा मंडप के उत्तराधिकारी महंत सत्यनारायण दास शामिल थे। एवं अभ्यर्थियों से पूछे गए सवाल कुछ इस प्रकार हैं। संध्या वंदन क्या है और इसकी क्रियाएं क्या हैं? इसके लिए कौन से मंत्र हैं? भगवान श्री राम की अर्चना के कौन से मंत्र हैं? कर्मकांड क्या है? ये सारे सवाल उन अभ्यर्थियों से किए गए जिनका राम मंदिर में पुजारी बनाने के लिए शनिवार को इंटरव्यू लिया गया। दोस्तों, राम मंदिर के साथ साथ श्री राम जन्मभूमि के 70 एकड़ परिसर में स्थित कुबेर नवरत्न टीला का सुदृढ़ीकरण व सौंदर्यीकरण का कार्य भी तेज गति से चल रहा है। यह कार्य दूसरे चरण में दिसंबर 2024 तक पूरा होना है एवं कुबेर नवरत्न टीले पर पक्षीराज जटायु की मूर्ति लगाई जानी है। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र की ओर से यह घोषणा की गई थी कि जटायु की मूर्ति तांबे से बनाई जाएगी, लेकिन मूर्ति का निर्माण तांबे से नहीं बल्कि मार्बल से ही हो रहा है। मूर्ति के निर्माण पूरा होने के बाद इसके ऊपर तांबे का पत्तल चढ़ आया जाएगा। फिलहाल मूर्ति का निर्माण शुरू हो चुका है। इस बीच टीले के आधार की मिट्टी को हटाकर सुरक्षा दीवार बनाई जा रही है। इसके साथ ही ऊपर जाने के लिए कंक्रीट का रैंप बनाया गया है। इस रैंप से शीर्ष तक कार ले जाई जा सकती है। इस टीले पर भगवान शिव का एक प्राचीन मंदिर था। यह मंदिर कुबेरेश्वर महादेव के नाम से जाना जाता था। यहाँ प्रत्येक महाशिवरात्रि को मेला लगता था और भगवान शिव शंकर की बारात भी निकाली जाती थी। सात जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे को श्रीराम जन्मभूमि परिसर के अधिग्रहण के बाद भी परंपरा अखंड रही, लेकिन वर्ष 2005 में आतंकवादी हमले के बाद परंपरा खंडित हो गई। खैर, तीर्थ क्षेत्र की ओर से इस मंदिर का भी जीर्णोद्धार कराया जा रहा है। दोस्तों, Ayodhya में श्री राम जन्मभूमि पर बन रहे भव्य राम मंदिर में रामलला के प्राण प्रतिष्ठा से पहले रामनगरी को आध्यात्मिक पर्यटन का सिरमौर बनाने की तैयारी है। प्राण प्रतिष्ठा समारोह के लिए Ayodhya से लेकर पूरे देश में होने वाले कार्यक्रमों से जहां पूरे विश्व के राम भक्तों और पर्यटकों को आकर्षित किया जाएगा, वहीं देशी विदेशी श्रद्धालुओं और मेहमानों के सामने Ayodhya की बदली हुई तस्वीर नजर आएगी।
इसी के साथ जानकार बताते हैं कि मार्च 2017 से पहले श्रीराम जन्मभूमि विवाद के चलते Ayodhya राजनीतिक खींचतान और विकास की दृष्टि से उपेक्षा का शिकार रही है। सीएम योगी आदित्यनाथ ने सत्ता संभालते ही Ayodhya को अपनी प्राथमिकता में रखा। इसके लिए एक मुकम्मल कार्य योजना बनाकर चरणबद्ध तरीके से आगे बढ़ा गया। नतीजा ये हुआ कि बीते साढ़े छह साल में Ayodhya विकास की दौड़ में सबसे आगे है। सरकार ने एक ओर जहां फैजाबाद का नाम बदलकर Ayodhya कर सांस्कृतिक राष्ट्रवाद के एजेंडे को आगे बढ़ाया, वहीं मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्रीराम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का निर्माण शुरू कराकर रामनगरी को पर्यटन के अंतर्राष्ट्रीय नक्शे पर लाने का प्रयास किया है। और 2017 से लेकर 2023 तक योगी कैबिनेट ने Ayodhya के सर्वांगीण विकास के लिए 45 प्रस्तावों को मंजूरी दी। इसमें Ayodhya नगर निगम का गठन किया गया। Ayodhya में नए बस स्टैंड का निर्माण किया जा रहा है। 30 अक्टूबर 2018 को योगी कैबिनेट ने Ayodhya में नए क्वीन हो मेमोरियल पार्क के निर्माण को मंजूरी प्रदान की। योगी सरकार ने Ayodhya को उसकी पुरातन पहचान दिलाने के लिए यह निर्णय लिया। भगवान श्री राम पर आधारित digital museum, interpretation centre, library, parking, food plaza, landscaping एवं श्री राम प्रतिमा एवं अन्य मूलभूत पर्यटक सुविधाओं के सृजन को मंजूरी प्रदान की। 24 सितंबर 2019 को एक अहम निर्णय लेते हुए योगी सरकार ने Ayodhya को स्मार्ट सिटी के रूप में विकसित करने का निर्णय लिया। Ayodhya को स्मार्ट सिटी के रूप में विकसित करने के लिए वहां अलग अलग चरण में केंद्र व प्रदेश सरकार की ओर से करीब दस हजार करोड़ रुपए की परियोजनाओं को लागू किया गया है और 1 अगस्त 2023 को Ayodhya शहर को मॉडल सोलर सिटी के रूप में विकसित करने का निर्णय लिया गया। इसके लिए 40 मेगावाट की सोलर विद्युत उत्पादन परियोजना के लिए छियासठ दशमलव आठ एक दो हेक्टेयर भूमि 30 वर्ष के लिए पट्टे पर दी गई है। तथा सरकार ने हाल ही में उत्तर प्रदेश श्री Ayodhya जी तीर्थ विकास परिषद के गठन को मंजूरी दी है। इसके जरिए Ayodhya की पहचान अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्थापित करने का प्रयास है। Ayodhya में भारतीय मंदिर वास्तुकला संग्रहालय की स्थापना, Ayodhya शोध संस्थान को अंतर्राष्ट्रीय Ayodhya रामायण एवं वैदिक शोध संस्थान के रूप में विकसित करने की मंजूरी गई है। Ayodhya के मकर संक्रांति मेला एवं बसंत पंचमी मेले का भी प्रांतीयकरण किया है और Ayodhya ही नहीं बल्कि उसके आसपास भी अब होटल और रिसोर्ट बन रहे हैं। यूपी के ही नहीं बल्कि देश के बड़े होटल ग्रुप भी वहां होटल बनाने के लिए जमीन की तलाश कर रहे हैं। स्थानीय प्रशासन के अधिकारी का मानना है कि आगामी दो वर्ष से पाँच वर्ष में Ayodhya में सभी बड़े होटल स्थापित होंगे। इससे बड़ी संख्या में रोजगार भी सृजित होगा। एवं 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा समारोह के दिन देश में दीपावली जैसा माहौल बनाने की तैयारी है। Ayodhya नगरी ही नहीं, पूरे देश में गांव-गांव गली-गली दीपों से रोशन होगी। आतिशबाजी के साथ अखंड रामायण पाठ और सुंदरकांड पाठ के आयोजन किए जाएंगे।
गाथा महाबली हनुमत की, रुचि कर लीला राम भगत की। जय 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 रघुनंदन राम, जय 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 महाबली हनुमान।
दशानन से बलशाली शतानन, अनगिनत बरसाए शिलाखंड। सामना करत लखन रघुराई, और कपीश भी गदा उठाई। उत शठ मायावी भयकारी, राम कपीत सदाचारी। पूर्ण धर्म स्थापना लाई, युद्ध लड़े हनुमत रघुराई।
ये गाथा महाबली हनुमत की, रुचि कर लीला राम भगत की। जय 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 रघुनंदन राम, जय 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 महाबली हनुमान। ये गाथा महाबली हनुमत की, रुचि कर लीला राम भगत की। जय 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 रघुनंदन राम, जय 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 महाबली हनुमान।
दुष्ट दनुज चक्रास्त्रा मारा, किंतु कपीश विफल परहारा। पवन तनय विपत्ति निवारे, काज सवारे संकट टारे।